हेलो फ्रेंज मैं अनामिका मेरी किचिन में आप से भी का श्वागत है फ्रेंज मकर शक्रांती आ गया है हम तील की तरह तरह की आईटम बनाना शुरू कर दिये हैं तो आज हमारे किचिन में तील पट्टी की रेस्पी बन रही है इसे आप जरूर देखिए लाश्ट तक ये एक दो टीप्स के साथ हम बना के दिखाएंगे एक तम पर्फेक्ट तिल पट्टी तयार होगी आप देख सकते हैं हम एक दब ऐसे साइनिंग वाला चारो तरब से बड़ाबर सेफ में कटी हुई पट्टी बना के आपको दिखाने वाले हैं तो फ्रेंज इस रेस्पी को आ आप जुरू ट्राइब कीजिए और मेरे चैनल को लाइक कीजिए शब्सक्राइब कीजिए शेयर कीजिए और प्रमेंट करना मत भूरिए तो चरिए हम इसे बनाना शुरू करते हैं तो बनाने लिए सबसे पहले हमने गैस के कडावी गरम कर लेना है हमने 200 g तील को अच्छ कर लेना है तील को हम रोश्ट करेंगे तो रोश्ट करने में हमें कुछ भी नहीं डालना है सिंपल गरम कडाही में हम तील को डालेंगे और मेडियम फ्रेम पे हम इसे दो मिनार तक सेंखेंगे तील को हमने एक मिनन तर भूणा है आप देख सकते हैं इसे खलकी सी चटकने की आवाज आ रही है तो यह बात आभ भियान में रखके तील को भूने तील को हमें हलका ही भूना है इसे दल्ले नहीं देना है नहीं तो इसे करवा पईस आने लगता है जाने कि तील की नमी बि बंदने ही करना है, आप देख सकते हैं, हमने तील लिया था, तो इसका करण चंग होने लगा है, तो हमने तील को दो मिनन तक घुना है, मेडियम फ्लेम से, तील को हमने दो मिनट तक भूना है तील का चतकना कम होने लगा है तो समझ दीए कि अपनी तील हो चुकी है हम रेच सिरका Baptist को को चलाते रहेंगे और तील को चलाते रहेंगे क्योंकि तेले में थोड़ा से जादा Teraz के दिख जाएगा इस के विए हम तील को चलाते रहेंगे अब देख सकते हैं, अपनी तील जादा भी नहीं भूनी है, और कच्छी ही नहीं है, हलकी हलकी चलाने में लग रही है, इसका मतलब अपना तील भूई चुका है, अब हम एक प्लेट लेंगे, और एक कॉटन क्लॉट से कडाही को पकड़ के, तील को प्लेट में निकाल लेंगे, क्योंकि कडाही गरम है, तो या तो आप पकर से पकड़िये, या कपरे से पकड़िये, मैं आपको दिखा रही हूं, यह तील जो है हलका सापना मसलने पे मीच तो यह सही तील की पहचाशन है अब चाषण बिनाना शुरू करते हैं इसी कडाई में गुर्व डालेंगे तो यहां पर हमने दो शो ग्राम तील लिया था तो दो शो ग्राम भी लिये है गुर्व आप सकते हैं एक पीला घ्रिया ये ठजिच्टी बहुत सुंदर द्यार होती तो हम इस गुर को छोड़े छोड़े टुकड़े में काट लिये हैं तोड़ने का रीजन यही है कि एक साथ में गुर मिल्ट हो जाएगा नहीं तो अगर हम पूरा पत्थर जर्शा डालेंगे तो आधा गुर की चाशनी बन जाएगी और आधा मिल्ट नहीं हो पाएगा अब ह अब देख सकते हैं गुर्ष को फिढ़ने में एक से देख मीनट ही लगता है ज्यादा टाइम ही लगता है अब देख सकते हैं इसमें एक भी गुर्ष का टुकड़ा नहीं दिख रहा है तधी गुर्ष मिल्ट हो गया है अब हम थोड़ा सा फ्लेम को तेज करेंगे और चाशनी को पकाएंगे चाशनी को हमें 2-3 मीनिट तक पकाना है फिर मैं आपको शेक करके बताऊंगे कि चाशनी तयार हुई है की नहीं आप देख सकते हैं अपनी गूर जो है फूल के हलकी हलकी दीख रही है यानि कि एक जाग जैसा तयार हो गया है अब हम इस प्रोसेस पे डालेंगे दो चमस देसी घी देसी घी से अपनी पटी जो है उसाइनिंग करेगी और ये क्रिश्पी ही होता है हमें कंड्यू चलाते रहना है नहीं तो ये तले में लगने का सांसित रहता है आप देख सकते हैं चाशनी की कलर चेंज हो गई है तो मैं एक बड़ आपको चेक करना बता दे रही है एक कटोडी में हमने यहाँ पर पानी लिया है उसमें हम एक ड्रॉप चाशनी का डालेंगे देख रहे हैं चाशनी तय रही है अपनी अब हम इसे एक सेकेंड के लिए ठंडा होने देंगे फिर हाथ में निकाल के आपको दिखाएंगे तो आप देख सकते हैं यह जो चाशनी है अपनी ऐसे तूट जा रही है हमें कोई तार वाली चाशनी नहीं बनानी है जश्ट यह तूट जाए तो समझें कि अपनी चाशनी पट्टी के लिए परफेक्ट तयार हुई है अब हम इस एश्टेज पे क्या करेंगे तील जो हुना है हमने उसे डाल देना है तो हम एक साथ में सभी तील को डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे चाशनी के साथ आप देख सकते हैं जितनी क्वांटिटी थी अपनी तील की उतना ही हमने गोल लिया और उतने की चाशनी में अच्छे से मीक्स हो गया है हम गैस की फ्लेम को आफ कर लेंगे और चलते हैं पट्टी बनाने की प्रोसेस में इस्ताओं पे एक बटर पेपर फैला लिया है बटर पेपर बहुत ही आसानी से खेंश सोप में मिल लिया था है पेक बनाने के लिए हम लोग लाते हैं ताक उस भी ऐसे स्वीट वेगर पैक करने के लिए इस पेपर को हम थोड़ा सा घी से ग्रीज कर ले रहे हैं जिसके क्या होगा आसानिक से अपनी पटी जो है वो निकल जाएगी ज्यादा घी नहीं लगाना है थोड़ा सा लगाएंगे अब हम इसके उपर क्या करेंगे जो हमने तील चाशली में डाल के रखा है उसको ऐसे डाल देंगे ये सब प्रोसेस हमें फाश फाश करना है क्योंकि गूर जमने लगता है तो अच्छे से हम सेप नहीं दे पाते हैं पटी की तो ये भी बात ध्यान रखना है कि हमें फटा फट फटा फट इसे पेपर पे फैलाना है हम कोई भी तील वेश्ट नहीं करेंगे चम्मच से या कोई शाकू से हम इसे काश के निकाल लेंगे अब हम सबसे पहले इसे चम्मच से थोड़ा सा फैला देंगे अब हमने एक प्लाश्टिक लिया है इसको भी हम थोड़ा सा ऐसे ग्रीस कर लेंगे थोड़ा थोड़ा हम घी लगाएंगे ज्यादा नहीं लगाना है और इस हम सिक्की के ऊपर ऐसे उलट देंगे तो दोनों साइड से अपनी पट्टी कभर हो गई अब हम एक बेलन की अब हम अपने पट्टी को अच्छे से बेल लिया है तो अब हम उपर का प्लास्टिक हटा लेंगे अब देख सेगते हैं इसमें कुछ भी नहीं लगा है ज्योंकि हमने घी से ग्रिस कर रखा था अब हलकी हलकी अपनी पट्टी करण है इसी पे हम चातू से निशान लगाए तो आप अपने मन पसंद सेप में चाकू से ऐसे निशान लगा लेगे नहीं तो बाद में इसे निकालना मुश्किल हो जाता है तो हम ऐसे जगर जगर पे अपने सेप का निशान लगा लेंगे तो अब देख सकते हैं हमने सभी चिक्की पे निशान लगा लिया है ये गड़म गड़म में हम करेंगे नहीं तो सूखने के बाद नहीं होता है उपने लगता है अब हम साइट की चिक्की तोर के आपको दिखाते हैं ये सिस्ली क्रिस्पी तयार हुई है हम बटर पेपर से जैसे चिक्की को निकाल लेंगे और एक चिक्की में आपको तोर के दिखा सकती हूँ देखिए कैसी आवाज आ रही है एक दम मार्केट जैसा अपनी क्रिस्पी चिक्की तयार हुई है तो चलिए हम सभी चिक्की को अलग कर लेते हैं तील पट्टी की हमने प्लेटिंग कर आपने देख लिया तील पट्टी कितनी क्रिस्पी और एकदम हलका है ऐसा नहीं कि दान से तोरो तो इसमें कोई दिक्कत आने वाली है तो हमने एकदम हलकी पत्ली से तील पट्टी बना के तयार कर लिया इस रेश्पी को अभी इस सक्रांती पिर ट्राइ कीजिए आपको ब बच्चे भी बहुत पसंद करेंगे बस एक से दो टीप्स की ध्यान रखनी है हम जब लड्डू बनाते हैं तो उसकी चाशनी हम तार से मापते हैं और पट्टी की चाशनी हम जब पाने में चेक करेंगे तो कट से आवाज आनी चाहिए वैसी चाशनी हो तो अपनी तील बनाते हैं तो मेरी चैनल को लाइक कीजिए शब्सक्राइब कीजिए सेयर कीजिए और कमेंट करना मत भूलिए धन्यवाद